Hi guys and welcome back to the channel. ये एक ऐसी वीडियो है जो मैं हर साल बनाती हूँ और हर साल बहुत सारे स्टूडेंट्स इस रिसोर्स को यूज़ करते हैं जिसके थ्रू वो CAT exam की preparation करते हैं एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट। इस रिसोर्स को कोई भी यूज़ कर सकता है, चाहे आप coaching अफोर्ड नहीं कर सकते हो या फिर कि आपने कोई ऐसी coaching ज्वाइन की है जो आपको हेल्प नहीं कर पा रही है, या फिर कि आपकी coaching तो अच्छी है लेकिन आप कुछ एक्स्ट्रा मटेरियल चाहते हो टू प्रैक्टिस, या फिर कि कॉन्सेप्ट सीखने के लिए आपको और वीडियोस चाहिए। In every single case this resource can certainly help you. तो अब स्टार्ट करते हैं उन resources के साथ जो आपको आपकी तैयारी में यूज करने होंगे। टोटल चार तरह के resources होते हैं: conceptual videos, question banks, past year papers and mock test. इन सारे टॉपिक्स के लिए मैं आपको ये रिसोर्स दिखाती हूँ। ये एक ऐसी Excel Sheet है जो मैंने आज से दो साल पहले बनानी स्टार्ट की थी 2022 के CAT exam के लिए। फिर लास्ट ईयर 2023 में भी बहुत सारे स्टूडेंट्स ने इसको यूज किया। इसमें टोटल चार शीट्स हैं, अगर आप नीचे चेकआउट करो। फर्स्ट शीट है वीडियोस की, सेकंड शीट है क्वेश्चन बैंक्स की, थर्ड है डाउट सॉल्विंग की एंड फोर्थ है सेक्शनल एंड मॉक टेस्ट की। अगर आप नोटिस करो तो जो टॉपिक्स मैंने पहले चार मेंशन किए थे वही चार शीट्स हैं, सिर्फ थर्ड वाली डिफरेंट है विच इज डाउट सॉल्विंग। मैंने मेंशन किए थे पास्ट ईयर पेपर्स, लेकिन उसका मैं एक ऑल्टरनेट सोर्स आपको आगे बताऊंगी वीडियो में। सो ये वो चार शीट्स हैं जिनको आप रेफर कर सकते हो। जितनी बार भी मैंने अपने चैनल पे ये शीट शेयर की है, a lot of people have given very positive feedback. In fact last year के रिव्यूज में बहुत सारे स्टूडेंट्स ने सिर्फ और सिर्फ यही शीट यूज करके भी CAT exam को क्लियर किया हुआ है। सो, अगर आप एक ऐसे स्टूडेंट हो जिनको लगता है कि एग्जाम की preparation करना बहुत एक्सपेंसिव अफेयर है, आपको बहुत सारे पैसे coaching पे खर्चने पड़ते हैं, दैट इज नॉट ट्रू। आप सिर्फ इस शीट को यूज करके प्लस एक मॉक टेस्ट सीरीज आप ले सकते हो, उन दो resources को यूज करके भी आप CAT exam या किसी भी और एमबीए एग्जाम की तैयारी कर सकते हो। तो अब मैं आपको एक एक करके इन शीट्स से वॉक थ्रू करवा देती हूँ ताकि आपको आइडिया लग जाए कि इसमें है क्या। सो, सबसे पहले हैं कंसेप्चुअल वीडियोस। इसके अंदर आपको हर एक चैप्टर की, चाहे वो क्वांट का सेक्शन हो, डीआईएलआर हो या वर्बल हो, तीनों के सारे चैप्टर्स की कंसेप्चुअल वीडियोस मिल जाएंगे। कंसेप्चुअल वीडियोस यानी मान लो मैं कोई भी एक वीडियो पे आपको क्लिक करके दिखाती हूँ, कोई भी लिंक पे अगर आप क्लिक करोगे तो ये एक चैनल पे रीडायरेक्ट हो जाएंगी जहां यूट्यूब पे ये पर्टिकुलर चैप्टर फ्रीली एक्सप्लेन्ड है, फ्री वीडियो है, अलग-अलग टीचर्स ने बनाई है। इन्हें मैंने एक सीक्वेंशियल ऑर्डर में लिखा है, यानी कि हर चैप्टर के आगे आप वीडियो प्लस उसके आगे नंबर भी देख सकते हो कि जैसे टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस है तो टी एस डी वन होगा। इस तरह नेक्स्ट टू थ्री फोर जितने भी उस पर्टिकुलर चैप्टर की वीडियोस हैं वो एक ऑर्डर में गिवन है। अब आते हैं हम सेकंड शीट पे। सेकंड शीट पे आपको मिलेंगे क्वेश्चन बैंक्स। सो काफी सारे ऐसे ऑनलाइन पोर्टल्स हैं जिन्होंने फ्री Questions अपलोड किए हुए हैं, तो जैसे जैसे आप चैप्टर्स कवर करोगे उनकी वीडियोस में भी Questions होंगे और आप यहाँ से भी प्रैक्टिस कर सकते हो। थर्ड शीट के अंदर आपको मिलेंगे groups for doubt solving. So आपकी preparation में ना बहुत सारे डाउट्स आएंगे, जैसे कोई क्वेश्चन नहीं सॉल्व हो रहा तो आप वो कहाँ पूछ सकते हो, ये सारे उनके लिंक्स हैं। अब बढ़ते हैं फोर्थ शीट की तरफ जिसमें आपको सेक्शनल और मॉक टेस्ट मिल जाएंगे।
इनमें काफ़ी सारे तो पास्ट ईयर क्वेश्चन बैंक्स भी होंगे, लेकिन प्लीज़ नोट कि ये मॉक टेस्ट पहले हो चुके हैं, ये लाइव मॉक टेस्ट नहीं है। इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में बोला था कि आप इस शीट के साथ साथ सिर्फ अगर एक मॉक टेस्ट बाय कर लेते हो, एक सीरीज बाय कर लेते हो, तो देन आपकी पूरी प्रिपरेशन सॉर्टेड हो जाएगी, बिकॉज वो मॉक टेस्ट सीरीज आपको अपना लाइव रैंक बता पाएगी। अब बात करते हैं उस रिसोर्स की जो आपको पास्ट ईयर पेपर्स को एक्सेस करने में हेल्प करेगा। देखो, पास्ट ईयर पेपर्स ऑनलाइन भी फ्रीली अवेलेबल होते हैं, बट प्रॉब्लम क्या आएगी कि जब आप एक एक चैप्टर की कंसेप्चुअल वीडियोस देखोगे, Questions प्रैक्टिस करोगे, फिर उसके बाद आप पूरे पास्ट ईयर पेपर में से ढूँढने जाओगे कि अच्छा टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस के Questions कौन से कौन से थे। So that will take a lot of your time. Instead आप ओसवाल बुक्स की ये बुक यूज कर सकते हो। It's called 25 year solved past year papers. इसमें उन्होंने हर चैप्टर के ईयर वाइज Questions दे रखे हैं। So for example time speed and distance के हर साल में कौन से Questions आए थे, स्टार्टिंग फ्रॉम 1999 से लेके अभी तक के जितने भी Questions आए हैं, questions along with detail solutions mentioned है। ओसवाल बुक्स के साथ पार्टनर करते हुए मुझे दो साल हो गए हैं and every year people have recommended it या फिर कि पॉजिटिव फीडबैक मिला है। कारण यही है कि आपका टाइम सेव करेगा। आप चाहो तो ऑनलाइन रिसोर्स भी यूज कर सकते हो, बट उसके अंदर आपको खुद से ढूंढना पड़ेगा। इसके अंदर उन्होंने खुद ही डिटेल आउट करके दे दिया है। आप एक चैप्टर करो, देन उस चैप्टर के पास्ट ईयर पेपर्स आप यहाँ से सॉल्व कर सकते हो। इसी तरह इनकी और बुक्स भी आती हैं CAT और अदर एमबीए एग्जाम्स के लिए। अगर आप इनको रेफर करना चाहते हो तो मैं इनके लिंक्स डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में ऐड कर दूँगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हो। सो, अभी हमने ये कवर कर लिया कि आप कौन सा फ्री रिसोर्स यूज करोगे, यानी कि what to use, but how to use हमने कवर नहीं किया, यानी कि ये तो रिसोर्स हो गया, बट आप तैयारी कैसे करोगे। इसके लिए मैंने आपके लिए एक फ्री टाइम टेबल बनाया है। अगर आप ये वीडियो अप्रैल मंथ से पहले पहले देख रहे हो तो जो टाइम टेबल मैं शेयर करूँगी वो आपको प्रॉपर सिक्स मंथ्स का प्लान बना के देगा। अगर आप ये अप्रैल के बाद देख रहे हो तो भी आप उस रिसोर्स को यूज करके अपना खुद का टाइम टेबल बना सकते हो। ये टाइम टेबल और रिपोर्टिंग शीट जो आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हो, ये मैंने बनाई है using a free tool called project from Odoo. इस टाइम टेबल को आप फ्रीली एक्सेस कर सकते हो, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी ऐड कर दूँगी। प्लस मैं आपको ये बनानी भी सिखा देती हूँ इनकेस मान लो आप फ्यूचर में खुद से ये करना चाहोगे तो। आप ओडू की वेबसाइट पे जाओ और ये प्रोजेक्ट ऐप के ऊपर क्लिक करो। ये फर्स्ट ऐप फॉरएवर के लिए फ्री होगी, जैसे कि यहाँ पे लिखा भी हुआ है। यहाँ पे आप अपनी डिटेल्स फिलअप करो, then choose less than five employees and I am a student under primary interest. So अब ये पेज खुल जाएगा। Now you have to create a new project. आप उसको कोई भी टाइटल दे सकते हो, जैसे CAT 24 preparation. अब आप यहाँ पे फाइव स्टेजेस ऐड करो। So yet to begin, concepts, practice, past years and done. अब हम एक एक स्टेज को पकड़ते हैं। सो येट टू बिगिन के अंडर आप टास्क ऐड करने शुरू करोगे, यानी कि चैप्टर्स। और अगर आप चाहो तो हर चैप्टर के लिए आप डेडलाइन भी दे सकते हो, जैसे यहाँ पे मैंने दी हुई है। इसी तरह से आप सेटिंग्स में जाके टाइम शीट भी ऐड कर सकते हो। इसमें आप मेंशन कर सकते हो कि आप हर चैप्टर को कितने घंटे अलॉट करना चाहोगे, यानी कि कितनी देर में आप उस चैप्टर की प्रिपरेशन खत्म करना चाहोगे। ओडू के इस फ्री टूल को यूज करके बेसिकली आप अपने प्रोजेक्ट को मॉनिटर कर सकते हो, यानी कि प्रिपरेशन को आप ट्रैक कर सकते हो कि आप कौन सी स्टेज पे हो। जैसे आप चाहो तो हर चैप्टर को अलग-अलग स्टेजेस में मूव कर सकते हो, उनके कलर कोड्स को चेंज कर सकते हो, आप ग्रीन को रेड, रेड को येलो ऐसा बना के देख सकते हो कि हैज इट बीन स्टार्टेड या वो कैंसल्ड है, यानी कि आपने बीच में छोड़ दिया या फिर कि इट इज डन। सो इस तरह से you can keep a proper track of your preparation और साथ ही साथ में आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हो। ये टाइम टेबल जो मैंने बनाया है अलॉन्ग विद ये जो फ्री ऐप का एक्सेस है, दोनों ही मैं पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगी, आप आराम से उसको चेक कर सकते हो एनी टाइम। सो इसके थ्रू आपको अपने सिक्स मंथ्स का एक प्लान भी मिल जाएगा कि आपने कौन से ऑर्डर में अलॉन्ग विद दैट कितने घंटे देके और कितने दिनों के अंदर इस पूरे चैप्टर को कंप्लीट करना है। सो, अब हमने व्हाट टू यूज भी कवर कर लिया, कौन सा study material आप यूज कर सकते हो एंड हाउ टू यूज भी, यानी कि कौन से सीक्वेंशियल ऑर्डर में आप इसको कंप्लीट कर सकते हो। अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स बताऊंगी जो कि मैंने अपनी CAT 2017 की जर्नी से, जब मैंने 99 परसेंटाइल स्कोर की थी तब मैंने क्या-क्या यूनिक चीजें सीखी जो आपको अपनी प्रिपरेशन में हेल्प करेंगी। सबसे पहला पॉइंट है सेल्फ डिसिप्लिन का। चाहे आप coaching ले रहे हो या आप खुद से तैयारी कर रहे हो, दोनों ही केसेस में आपको डिसिप्लिन की ज़रूरत होती है, लेकिन जो खुद से तैयारी करते हैं उन्हें सेल्फ डिसिप्लिन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। प्लीज़ मेक श्योर कि आप छोटे-छोटे ब्रेक्स में काम करो, ऐसा नहीं कि आप बहुत स्ट्रेच में पढ़ाई कर रहे हो। Also keep rewarding yourself. मैंने जब इस चैनल पे पहली बार वीडियो बनाई थी तो मैंने बताया था कि मैं अपने आप को मोमोज गिफ्ट किया करती थी। बेसिकली मुझे मोमोज बहुत अच्छे लगते थे, तो आई वाज लाइक अगर मैंने एक चैप्टर कंप्लीट कर लिया तो I will go and have a plate of momos. So अपने लिए छोटे एंड हेल्दी रिवॉर्ड्स रखो जो आपको मोटिवेटेड और डिसिप्लिन रखे in your journey. Second is investing in mock test. Please remember, बहुत सारे लोग क्या होता है वो पास्ट ईयर पेपर्स या सिर्फ पुराने मॉक टेस्ट को यूज करते हैं। आई विल अगेन रिपीट कि आपकी जो लाइव रैंकिंग है और जो परसेंटाइल है वो आपको काफ़ी हेल्प करेगी। अलॉन्ग विद दैट जो एक लाइव मॉक टेस्ट का पैटर्न और उस समय जो स्ट्रेस लेवल होता है वो आपको एक्सपीरियंस करना जरूरी है। इसलिए please invest in a good mock test series. जब ये चैनल के ऊपर मॉक टेस्ट के ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बनेगी तब मैं आपको कुछ रिकमेंडेशंस भी दे दूंगी। थर्ड इज स्ट्रेस। एमबीए की स्पेस काफ़ी ज़्यादा कंपेटिटिव होती जा रही है and a lot of people face this stress जब उनकी coaching में या उनके self preparation के टाइम पे वो लोगों को देखते हैं कि उनके मार्क्स ज़्यादा आ रहे हैं, हमारे नहीं आ रहे, and that is the number one reason people give up. एक चार लोगों का ग्रुप जो एक दूसरे को मोटिवेटेड एंड ऑन ट्रैक रखते हैं, that is better than joining a Telegram group जहां पूरा दिन यही बात होती रहती है कि मैंने इतने घंटे पढ़ाई की या तूने इतने घंटे पढ़ाई क्यों नहीं की। Don't engage yourself in useless conversations. Number four is accountability partner. So जब मैं तैयारी कर रही थी, my father was my accountability partner, यानी कि कोई ऐसा इंसान जिसको आप अपना ट्रैक एक्सप्लेन करते रह सकते हो कि मेरी इतनी प्रोग्रेस है, मेरे मॉक टेस्ट में इतने मार्क्स आ रहे हैं, एंड आप जिनके साथ अपनी स्ट्रैटेजी डिस्कस कर पाओ कि आपके आगे का एक्शन प्लान क्या है। The fifth point is FOMO.
बहुत सारे स्टूडेंट्स इस चीज़ को लेके परेशान हो जाते हैं कि बाकी सब तो coaching ले रहे हैं लेकिन मेरे पास resources नहीं है, मैं खुद से तैयारी कर रहा हूँ, will I be able to do it. मैं आपको काउंटलेस ऐसे एग्जाम्पल्स बता सकती हूँ, बट आज मैं आपको सिर्फ दो एग्जाम्पल्स बताती हूँ। लास्ट ईयर एक ऐसा स्टूडेंट प्रिपेयर कर रहा था जो ये चैनल को देखता था, जो कि एक मरीन इंजीनियर था, यानी कि वो बहुत दूर एक ऐसी शिप पे था जहाँ उसके पास इंटरनेट कनेक्शन तक नहीं था। So it is important for you to understand कि लोग बहुत सारे टफ सर्कमस्टांसेस में भी पढ़ाई करते हैं। दूसरा एग्जाम्पल है एक ऐसे स्टूडेंट का जो कि आउटस्कर्ट्स ऑफ द विलेज में रहता था, इतनी दूर जहां उसके पास नेटवर्क भी नहीं था, सो उसे फोन पे बात करने के लिए भी बहुत दूर जाना पड़ता था। सो आई वुड से कि आप इन इंस्पिरेशन या इन एग्जाम्पल्स को याद रखो, that will keep you in check. अगर वो लोग कर सकते हैं तो आई एम श्योर कि आप भी कर सकते हो। आई होप कि ये resources और ये सारे टिप्स आपको हेल्प करें। अगर आपको कोई डाउट आता है related to your self preparation, then put it down in the comments. And जब भी इस चैनल पे नई वीडियो आती है उसको आप चेकआउट कर सकते हो, आप सब्सक्राइब कर सकते हो, या फिर कि you can simply keep coming back to the channel to check कि कोई नई वीडियो आई है या नहीं। And I am sure that will help you as well. Thank you so much for watching this guys and see you the next time.